नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर देवेश चैटर्जी है। मैं MD DNB family medicine हूँ। मैं आज आप लोगों के साथ snake bite के ऊपर चर्चा करना चाहता हूँ। Snake bite के केसेस दुनिया में बहुत ज़्यादा हैं। नंबर ऑफ की नंबर की बात करेंगे तो ये करीब संतावन लाख लोग snake bite से हर साल ग्रसित होते हैं, जिसमें से कुछ लाखों लोगों की मृत्यु हो जाती है। India के सिनेरियो हम देखेंगे तो कुछ चालीस हज़ार लोगों को हर साल snake bite काटते हैं और छत्तीस हज़ार लोगों की मृत्यु हो जाती है। इनमें जानकारी का अभाव बहुत ज़्यादा है, जो कि मृत्यु का विशेष कारण है। ज़्यादातर हमारे पास जो snakes पाए जाते हैं, India में 300 वैरायटी की snakes पाई जाती है, जो कि ग्लोबली 2700 वैरायटी है snake की। इसमें से मात्र बावन snakes ही हैं जो कि poisonous है, और उसमें से भी कुछ जो कि चार ही प्रकार के snakes हैं ज़्यादातर जो कि हम लोग को काटते हैं और पॉइजन वाले होते हैं, जिसमें कि कोबरा है, King Cobra, करैत, वाइपर। वाइपर्स की दूसरी प्रजाति भी होती है, एक रसल वाइपर होता है, एक स्केल्ड वाइपर भी रहता है। तो जो कोबरा है ये न्यूरोटॉक्सिक, जो उसका पॉइजन होता है वो न्यूरोटॉक्सिक होता है। जो वाइपर्स होते हैं उसका वास्कुलोटॉक्सिक पॉइजन होता है जो कि ब्लीडिंग कराता है। और जो अदर टाइप्स हैं जो कि रसल्स हैं और ये है, उसमें मायोटॉक्सिक वगैरह सी snakes वगैरह होते हैं, वो मायोटॉक्सिक होता है जो मसल इंजरी वगैरह कराते हैं। ठीक है, हम लोगों को अगर कभी कोई भी snake bite हो तो सबसे पहले क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इन सब बातों को जानकारी में रखकर काम करेंगे तो हम शायद एक जीवन को बचा सके। Snake bite के बाद अगर कोई व्यक्ति 30 मिनट के अंदर अंदर तक पास के कोई नज़दीकी पीएचसी या सीएचसी पहुंच जाता है तो वहां पे एंटी snake वेनम की उपलब्धता होती है। अगर ये poisonous snake है तो उस इस व्यक्ति की जान बचाई जा सकती है। ज़्यादातर जो bites होते हैं वो नॉन poisonous होते हैं, क्योंकि 90% जो snakes पाए जाते हैं वो नॉन poisonous पाए जाते हैं। पहली बार तो हमें सबसे पहले ये करना चाहिए कि जब भी सांप, किसी भी व्यक्ति को सांप काटे, उसे कोई भी ज़्यादा मूवमेंट नहीं करना है। किसी भी व्यक्ति को हेल्प के लिए आसपास के व्यक्ति को बुलाना है, कोई दौड़ भाग नहीं करना चाहिए। जहां पे भी उसको बाइट हुई है, उस लिम्ब को, कोई हाथ हो या पैर हो, उसका मूवमेंट जितना मिनिमम से मिनिमम हो, जीरो हो सकता हो, उतना ही रखना चाहिए। उस पर कोई इंसीजन नहीं देना है, उसे कोई काट फिट नहीं करना है, उसे मुंह से चूज करके खून निकालने की कोशिश नहीं करना चाहिए। टाइट टॉर्निकेट नहीं बांधना है। अगर आपको अस्पताल पहुंचने में 30 मिनट से ज़्यादा है, अगर 30 मिनट में अगर आप नहीं पहुंच सकते, तब किसी स्पेशलिस्ट फील्ड मेडिकल अगर आसपास कोई है जो कंपाउंडर या कोई भी मेडिकल स्टाफ है, उनके द्वारा एक क्रेप बैंडेज जो कि एक इंची का गैप रख के उस जहाँ पे snake bite हुआ है उसके ऊपर भी बांधना चाहिए और पूरे हाथ को स्प्लिंट करते हुए, जिसके कारण से वो हाथ आगे मूवमेंट नहीं कर सके या पैर जहाँ पे भी काटा गया है, पूरे हाथ पे लूजली एक फिंगर का गैप रख के उसको बांधा बांधा जा सकता है।
दूसरी बात, कभी भी उस सांप को मारने के पीछे भागना नहीं है, ठीक है। अगर कोई स्किल्ड पर्सन है जो कि आसपास रहता है, जो कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से वो सांप पकड़ सकता है, तभी उसके पीछे वो सांप को कैच करे और आइडेंटिफाई करने की कोशिश करे। दूसरी बात, ज़्यादा पानी पिलाना, बातें करना, खिलाना पिलाना, इन सब चीज़ों को नहीं करना है। बेसल जो मेटाबॉलिज्म है बॉडी को उसको कम रखना है, जिससे क्या हो गया, आपकी बॉडी की सप्लाई, खून की सप्लाई कम रहेगी और वो सांप का जहर धीरे धीरे फैलेगा। अगर आपका basal body basal metabolic rate ज़्यादा होगा तो खून के माध्यम से सांप का जहर जल्दी जल्दी फैलेगा। जो भी आप रिंग फिंगर या ज्वेलरी वगैरह अगर जिस एरिया में काटा है, अगर टाइटली है तो उसको निकालने की कोशिश करें आराम से, कोई उसको दबाव नहीं डाले। कई बार मायोटॉक्सिक जो snakes काटते हैं उसके बाद वहाँ सूजन होने के कारण से गैंग्रीन होकर वो पूरा हाथ सड़ जाता है। दो चार चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है। अगर तुरंत उसके जबान में लड़खड़ाहट आना शुरुआत हो रही है, घबराहट हो रही है और सांस लेने में तकलीफ हो रही है, ये न्यूरोटॉक्सिक्स जो कि कोबरा के काटने से होता है, ऐसे मरीजों को वेंटिलेटर वगैरह की आवश्यकता पड़ सकती है, तो इनका उपचार केवल केवल अस्पताल में हो सकता है। एंटी snake वेनम के ऊपर सारे सांपों में एंटी snake वेनम की जरूरत नहीं होती। जिन व्यक्तियों में केवल घबराहट है और मामूली वहाँ पे सूजन है या दर्द है, इन सब व्यक्तियों में कोई एंटी snake वेनम की जरूरत नहीं होती है। जो ही मेडिकली जिसपे कि किसी ब्लीडिंग का रिस्क है, कि पेशाब नहीं हो रहा है, किडनी शट डाउन है, बहुत ज़्यादा वहाँ पे ब्लड सप्लाई हैम्पर होके मायोटॉक्सिक मतलब किसी सांप ने काटा है, या जवान लड़खड़ाहट हो रही है, हाथ पैर काम करना बंद कर रहा है, सांस लेने तकलीफ हो रही है, इन्हीं व्यक्तियों में केवल एंटी snake वेनम की जरूरत होती है। मेरे ख्याल से इतना आप लोगों की जानकारी के लिए अगर करते हैं, इसको पालन करते हैं तो आप लोगों को बहुत बेनिफिट होगा। धन्यवाद।